ऑलराइट गाइस, पिछले वीडियो में काफ़ी बढ़िया बन गया था आई डिस्कस फोरम। और यहाँ पर देखो ज़रा कि अगर होम में आते हैं हम और उसके बाद ब्राउज़ करते हैं कैटेगरीज को, तो देखो यहाँ पर ये चीज़ डायनामिकली डेटाबेस से आ रही है, ये चीज़ डायनामिकली डेटाबेस से आ रही है, लेकिन ये क्वेश्चंस जो हैं वो नहीं आ रहे डेटाबेस से। तो अभी हमें करना क्या है, यहाँ पर जो थ्रेड है उसके लिए मुझे क्या करना है, डेटाबेस में एक टेबल बनाना है। तो मैं करूँगा क्या कि आ जाऊँगा यहाँ पर अपने आई डिस्कस में और कहूँगा कि एक नई टेबल बनाना चाहता हूँ। क्या करना चाहता हूँ, नई टेबल बनाना चाहता हूँ। टेबल का नाम क्या है, थ्रेड्स। इसमें सबसे पहले तो मैं जो थ्रेड है उसकी एक आईडी रखूँगा, थ्रेड की एक आईडी होगी, यानी कि जो सवाल है उसकी एक आईडी होगी। थ्रेड आईडी के बाद होगा एक थ्रेड का सब्जेक्ट, कि भाई वो सब्जेक्ट क्या चीज़ है। अब सब्जेक्ट क्या होगा, सब्जेक्ट यहाँ पर आपका कुछ इस तरह से हो सकता है, जैसे कि यहाँ पर ये मैंने लिखा है unable to install py audio, और फिर थ्रेड DESC रख देते हैं, थ्रेड डिस्क्रिप्शन, या इसको थ्रेड टाइटल कहते हैं यार, सब्जेक्ट क्या इसको टाइटल कह लेते हैं। और इसके बाद क्या होगा, ये थ्रेड एक कैटेगरी से लिंक होगा। क्या होगा, एक कैटेगरी से लिंक होगा। अब आप लोग कहोगे ये क्या कह रहे हो, देखो भाई ऐसा है कि ये जो थ्रेड है वो एक कैटेगरी के अंदर आएगा और वो किसी यूज़र ने भी लिखा होगा थ्रेड। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या, अभी थ्रेड DESC और थ्रेड अंडरस्कोर यूज़र कर दूंगा यहाँ पर, और इसके बाद मैं यहाँ पर एक और कॉलम यहाँ पर ऐड करूँगा, ऐड वन कॉलम कर देता हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर क्या होगा, एक थ्रेड यूज़र मैंने कर दिया, एक थ्रेड कैटेगरी होगा। सबसे पहले तो एक थ्रेड कैटेगरी आईडी होगा और एक थ्रेड यूज़र आईडी होगा। अब इसको मैं समझाता हूँ कि मैंने किया क्या, और एक टाइम स्टैम्प भी यहाँ पर रख देता हूँ मैं। टाइम स्टैम्प रखना बहुत ज़रूरी है, डिफ़ॉल्ट मैं इसको डे, डेट टाइम रखूँगा, जो भी अभी का डेट टाइम है। लेकिन यहाँ पर अभी मुझे डेट टाइम दिख क्यों नहीं रहा है यार, पता नहीं क्यों। वैसे मैं कुछ और सोचता हूँ तो वो मुझे आ, दिख जाता है डेट टाइम, जब मुझे डेट टाइम चाहिए होता है तब मुझे नहीं दिखता है, तो पता नहीं ये क्या चक्कर है। कोई बात नहीं। थ्रेड आईडीज़ की ऑटो इंक्रीमेंट प्राइमरी की होने वाली है, और thread title, thread description, thread category ID, thread user ID, फिर टाइम स्टैम्प, ये, ये सारी चीज़ें जो यहाँ पर मैंने पॉपुलेट कर दी हैं। अब यहाँ पर इनकी लेंथ की अगर बात करें तो इसको मैं कर देता हूँ सात, इसको मैं कर देता हूँ वार कैर कितना करूँ दो सौ पचपन should be more than enough. फिर थ्रेड डिस्क्रिप्शन को मैं क्या करूँ, इसको टेक्स्ट फील्ड कर देता हूँ। कैटेगरी आईडी को मैं इंट कर देता हूँ इंट सात, इसको भी मैं कर देता हूँ इंट सात, और डेट टाइम, डेट टाइम है बना दूँ क्या, ठीक है बना देता हूँ यार, बाद में चेंज कर लेंगे अगर कुछ ऐसी चीज़ लगी तो। तो अब मैंने क्या किया, यहाँ पर एक थ्रेड्स नाम की टेबल बना दी है जिसमें थ्रेड की आईडी है जो कि मुझे हर रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करने में मदद करेगी। फिर इसके बाद थ्रेड टाइटल है, टाइटल क्या है, ये title unable to install py audio error in Windows. अब यही इंसान क्या कर सकता है कि बहुत सारा डिस्क्रिप्शन दे सकता है कि यार मैंने ऐसे करने की कोशिश करी, फिर क्या हुआ, कि मेरे साथ ऐसा हुआ, ये चल नहीं रहा है, मैंने ये भी किया, ये भी किया और ये भी किया और मेरा चल नहीं रहा है, मैं क्या करूँ, तो वो डिस्क्रिप्शन में आएगा, ठीक है। और उसको मैंने बना दिया है टेक्स्ट फील्ड, क्योंकि वो खुल के लिख सकता है अपना दिल खोल के। फिर इसके बाद थ्रेड कैटेगरी आईडी की बात करें अगर, तो ये जो चीज़ है, ये जो क्वेश्चन है, किसी कैटेगरी से जुड़ी होगी या नहीं जुड़ी होगी? हाँ जुड़ी होगी, तो उस कैटेगरी की आईडी और थ्रेड यूज़र आईडी जो है, यहाँ पर थ्रेड के यूज़र की आईडी, यानी कि वो यूज़र जिसने ये थ्रेड पोस्ट किया है उसकी आईडी, और टाइम स्टैम्प का मतलब कि कब इसको यहाँ पर लाया गया था, कब ऐड किया गया था। तो आइडियली क्या होगा कि ये जो फोरम है इसमें कोई भी यूज़र साइन अप करेगा, लॉगिन करेगा और उसके बाद एक क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि चीज़ों को जैसे जैसे हम इंक्रीमेंटली डेवलप कर रहे हैं, मैं P H P my admin से ही डेटा को इंजेक्ट करते रहा हूँ। तो मैं इंसर्ट पे आ जाऊँगा, यहाँ पर वैल्यू को वन करता हूँ, थ्रेड टाइटल को करता हूँ अनेबल टू इंस्टॉल पाई ऑडियो, और थ्रेड डिस्क्रिप्शन को मैं कर देता हूँ कि I am not able to install PyAudio on Windows. ये डिस्क्रिप्शन आइडियली थोड़ा बड़ा रहेगा, लेकिन इसको मैं थोड़ा छोटा ही रख रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं अब क्या करूँगा, कैटेगरी आईडी, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है देखना यहाँ पर। मैं एक और इंस्टेंस खोलूँगा, यहाँ पर न्यू टैब में इसको खोल रहा हूँ, और मेरा जो आई डिस्कस है उसके अंदर जो मेरी कैटेगरीज है, कैटेगरीज वाली टेबल में कौन सी आईडी है मेरी, मैं इसको पाइथन कर देता हूँ वापस से। मैंने पता नहीं इसको ये क्या किया, मैंने गलती से कोई गलत बटन दबा दिया लगता है। आई डिस्कस कहाँ गया, आई डिस्कस की कैटेगरीज में जाना है और इसको मुझे चेंज करना है, पाइथन करना है। हाँ पाइथन कर दिया मैंने इसको, और यहाँ पर मैंने इसमें पाइथन के बारे में लिखा था। तो यहाँ पर एडिटिंग जो है ना थोड़ी सी चैलेंजिंग हो जाती है कभी कभी, लेकिन ओवरऑल बहुत अमेजिंग टूल है यार P H P my admin, मुझे बहुत पसंद है। माई सीक्वल डेटाबेस अगर यूज़ कर रहे हो तो बहुत ही धमाकेदार टूल है। देखो कितने आराम से सब कुछ एडिट कर पा रहे हैं हम लोग। पाइथन और कैटेगरी आईडी वन है, चलो जी बढ़िया। अब यहाँ पर क्या होगा, कैटेगरी आईडी में मैं डाल दूंगा वन, क्योंकि पाइथन की कैटेगरी आईडी वन है, ठीक है। और थ्रेड यूज़र आईडी जो है यहाँ पर मैं क्या करूँगा, थ्रेड यूज़र आईडी में अभी मेरे पास यूज़र नहीं है, अभी के लिए मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ, यानी कि मैं बाद में डालूंगा इसको जब मैं अपनी यूज़र की टेबल बनाऊंगा, ठीक है। तो अभी के लिए क्या कर रहा हूँ मैं, किस यूज़र ने इसको पोस्ट किया है वो मैं नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पर, वो मैं बाद में करूँगा। अभी के लिए मैंने क्या किया, इसमें एक एंट्री डाल दी। मैंने कहा कि भाई देखो जो पाइथन है उसके अंदर किसी ने एक थ्रेड बनाया अनेबल टू इंस्टॉल पाई ऑडियो, और ये डिस्क्रिप्शन है, थ्रेड कैटेगरी आईडी ये है और थ्रेड यूज़र आईडी ये है, ठीक है, टाइम स्टैम्प ये है। तो ये काम जो है मैंने बड़े आराम से यहाँ पर कर दिया, और मैं अभी यहाँ पर बड़े आराम से पीएचपी स्क्रिप्ट लिख के जो क्वेश्चन है, ये कैटेगरी आईडी से जो सारे क्वेश्चन हैं वो फेच करके फॉर लूप लगा सकता हूँ, बहुत ही आराम से वो काम हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, अभी जो मेरी थ्रेड लिस्ट है, मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, जो मेरी कैटेगरी आईडी है, मैं एक और सीक्वल यहाँ पर रन करूँगा। एक बार मैंने ये इसको यूज़ कर लिया, cat name is equal to ये और cat D E S C is equal to ये मैंने ले लिया। मैं क्या करूँगा, वापस से यहाँ पर एक फॉर लूप लगाऊंगा और एक और सीक्वल रन करूँगा। मैं ये वाली जो पी एच पी स्क्रिप्ट है इसे कॉपी करता हूँ और जो ब्राउज क्वेश्चंस है इसके अंदर ये जो मेरा मीडिया वाला कार्ड है यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। और मैं कहूँगा कुछ इस तरह से कि देखो भाई ऐसा है कि P H P I D is equal to ये और सीक्वल क्या रहेगी मेरी, मैं कहूँगा कि भाई मुझे वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स चाहिए जहाँ पर कैटेगरी आईडी ये है, और मुझे किस में से चाहिए इस बार, मुझे इसमें से चाहिए, थ्रेड्स में से चाहिए। कहाँ है मेरा थ्रेड्स, तो मैं कहूँगा select from threads, select from threads, और मैं सीक्वल लिख लेता हूँ यहाँ पर। मैं कहूँगा वेयर जो मेरी कैटेगरी आईडी है कहाँ गई, थ्रेड कैट आईडी जो है, thread cat ID, where thread cat ID, देखो मुझे सजेशन भी दे रहा है। मैं कहूँगा इज इक्वल टू कितना, मान लो वन, ठीक है, मान लो वन, गो किया मैंने तो ये कह रहा है कि भाई ये है, देखो थ्रेड कैट आईडी वन थी यहाँ पर, तो ये मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है, ठीक है। तो मैं कॉपी करूँगा इसको, कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और मैं कहूँगा कि इज़ इक्वल टू वन जहाँ पर है वहाँ मैं is equal to dollar I D कर दूंगा, और आईडी क्या है मेरी, कैटेगरी आईडी जो मैंने अभी गेट से ली है वो है, ठीक है। तो मैंने वाइल लूप लगाया यहाँ पर। वाइल लूप लगाने के बाद मैं क्या करूँगा, ये जो मेरी, ये जो मीडिया वाला मेरा कार्ड है मैं इसको एको करा दूंगा। मैं कहूँगा भाई इसको एको कर दो, और यहाँ पर सिंगल कोट रखूँगा क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी डबल कोट है, सेमीकोलन सेव, और नीचे वाले जो कार्ड्स हैं इनको सबको हटा दूंगा मैं। ये काम करता हूँ, इनको नहीं हटाता हूँ, मैं इसको लिख देता हूँ remove later just to check H T M L alignment, putting this just to check H T M L assignment for now, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने कह दिया कि भाई देखो ऐसा है, इसको हम रख रहे हैं थोड़े टाइम के लिए एच टी एम एल असाइनमेंट को देखने के लिए। और यहाँ पर एक बार मैंने ये सब कर दिया तो यहाँ पर मैं चाहूँगा कि फॉर लूप के अंदर मेरे देखो ये आ रहा है, मैं कह रहा हूँ कि fetch A S S O C, फिर मैं चाहूँगा कि मेरे पास क्या आना चाहिए, एक तो थ्रेड का क्वेश्चन आना चाहिए, तो मैं क्यू यू ई एस लिख देता हूँ इसको, या इसको मैं टाइटल लिख देता हूँ और इसको डी ई एस सी लिख देता हूँ। और टाइटल और डी ई एस सी लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, और क्या चाहिए मुझे, बस इतना ही चाहिए मुझे, आईडी भी चाहिए इसकी, क्योंकि मुझे फिर एक डायनामिक लिंक देना पड़ेगा कहाँ का, क्वेश्चन वाले पेज का। तो मैंने टाइटल इज इक्वल टू लिख दिया है thread cat, I think it was title, मुझे नहीं पता क्या था, मैं देखता हूँ, thread ID, thread title, thread D E S C, ठीक है, thread ID, thread title, thread title है ये, और ये यहाँ पर आ जाएगा थ्रेड Thread ID, thread title, thread DESC, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यूज़र डिफ़ॉल्ट यूज़ करूँगा। ये जो चीज़ है जहाँ पर ये लिखा हुआ है वहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि सबसे पहले तो इन दो स्ट्रिंग्स को अलग करो, ठीक है। इनको कॉन्कैटिनेट करो ऑब्वियसली। किससे कॉन्कैटिनेट करो, कॉन्कैटिनेट करो इसको इससे, डॉलर टाइटल से, ठीक है। सिमिलरली मैं क्या करूँगा, नीचे जहाँ पर हमारा डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर मैं इसका डिस्क्रिप्शन लिख दूंगा। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि मुझे डिस्क्रिप्शन दे दो DESC, और कोई भी इस पर अगर क्लिक करता है मेरे टाइटल पर तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा कुछ इस तरह से, a href is equal to, मैं लिख दूंगा जाओ थ्रेड पेज पर, thread dot P H P पर, और उसके बाद यहाँ पर इसको बंद भी कर दूंगा स्लैश ए, ठीक है। रिलोड किया इसको मैंने और यहाँ पर देखो unable to install py audio, और ये जो है ये लेकर जाएगा मुझे सीधे thread डॉट पी एच पी में, जो कि ऑब्वियसली अभी तक मैंने बनाया नहीं है, मैं बनाऊंगा, ठीक है। Unable to install py audio, और उसके बाद यहाँ पर unable to install py audio, ये सब तो मैंने लिखा है खुद से। अगर बाय एनी चांस चाहते हो ये काला हो जाए तो क्या करो, बूटस्ट्रैप की एक क्लास होती है, बता रहा हूँ, टेक्स्ट डार्क कर दो इसको, खुद ही काला हो जाएगा ये, अगर चाहते हो। अगर ये अच्छा नहीं लग रहा है ऐसे तो, तो इसको काला कर लो ऐसे, ठीक है। तो वैसे ब्लू भी मुझे ठीक ही लग रहा है क्योंकि अपना जो पेज है वो ब्लू है, लेकिन ये जो लर्न मोर है इसको मुझे अभी यहाँ पर हटाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो लर्न मोर है उसको प्राइमरी की जगह सक्सेस कर दूंगा, और सक्सेस करने से क्या होगा कि ग्रीन हो जाएगा। ये देखो ग्रीन हो गया ये, क्योंकि बूटस्ट्रैप में सक्सेस का मतलब ग्रीन होता है। तो वेलकम टू पाइथन फोरम्स, ये सारे क्वेश्चंस हमारे अब डेटाबेस में से आ रहे हैं। मैं नीचे वाले क्वेश्चंस को सबको हटा देता हूँ, और हटा नहीं देता हूँ तो कम से कम कमेंट आउट तो कर ही देता हूँ। तो मैं ये जो कमेंट है एक कमेंट बना लेता हूँ, यहाँ पर सब चीज़ों को कमेंट आउट कर देता हूँ या हटा ही देता हूँ, यार क्या करना है इसका, हटा देता हूँ यार, मैं इसको हटा देता हूँ, सारा हटा देता हूँ। ये जो फालतू कार्ड्स बने हुए हैं इन सबको मैं हटा देता हूँ, क्योंकि अभी जो कार्ड्स आ रहे हैं वो डायनामिकली आ रहे हैं। और मैं एक रख लेता हूँ, चलो ऐसी बात है तो एक यहाँ पर मैं रख लेता हूँ, कभी मुझे टेम्पलेट के तौर पे यूज़ करना पड़ गया तो। रिलोड करूँगा, सिर्फ एक क्वेश्चन है यहाँ पर, और क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक क्वेश्चन है तो क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो मेरा फुटर है वो थोड़ा ऊपर आ गया। आइडियली एक फेमस ब्लॉग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपको क्या करना पड़ेगा कि इस चीज़ को हैंडल करना पड़ेगा सी एस एस की मदद से, या इसको नीचे लेकर जाओ कुछ भी करके। खैर जो भी है, मैं भी यहाँ पर क्या करूँगा कि unable to install py audio लिखा हुआ है, और क्वेश्चंस अगर मैं आप लोगों को ऐड करके दिखाऊँ इसमें तो आप लोग देखो यहाँ पर मैं इंसर्ट पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर लिख दूंगा not able to use Python यहाँ पर लिख दूँ प्लीज़ हेल्प मी। लोग लिखते हैं ऐसे, आप जाना देखना फोरम्स में लोग बड़ी गंद मचाते हैं वहाँ पे, ऐसे लिखते हैं कुछ भी। थ्रेड कैट आईडी 1 कर देता हूँ वापस से और यूज़र आईडी 0 कर देता हूँ क्योंकि मैंने लिखी नहीं है अभी तक। मैंने गो कर दिया और यहाँ पर देखो ये मैंने ऐड कर दिया तो देखो यहाँ पर शो कर रहा है not able to use Python please help me. ऐसे बहुत सारे लोग आएंगे नीचे क्वेश्चंस लिखेंगे और इनके क्वेश्चंस को हम क्लिक करके देख सकते हैं। तो मैं thread dot P H P में एक पैरामीटर पास करूँगा, आप लोगों को दिखाऊंगा अगले वीडियो में। और हम लोग अगले वीडियो में जो thread dot P H P है वो बनाएंगे, जो कि क्या करेगा, होस्ट करेगा हमारे क्वेश्चन वाले पेज को और उसके अंदर लोगों के कमेंट आएंगे। तो आने वाले वीडियोस में उस चीज़ को हम लोग देखेंगे। लेकिन अभी मैं आप लोगों को एक क्विज़ देना चाहता हूँ और मैं आप लोगों को इस क्विज़ में ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को इस चीज़ को फिक्स करना है, यानी कि अगर सिर्फ एक क्वेश्चन है यहाँ पर, तो इस चीज़ को नीचे आप कैसे लेकर आओगे, मुझे बताना सॉल्यूशन आपने क्या इंप्लीमेंट किया नीचे कमेंट सेक्शन में। जो भी बताएगा मुझे, मैं उसको एक दिल ज़रूर दूंगा। मुझे नीचे कमेंट में आप लिख के बताना कि ये जो आपका फुटर है ये ऊपर लटक रहा है, इसको नीचे कैसे चिपकाएं, ये बताना है आपको, क्योंकि ऐसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा है, ठीक है। सो नीचे कमेंट ज़रूर करना आप लोग और मुझे बताना, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगा और सबको दिल दूंगा। अगर किसी ने ये PHP की playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो काइंडली इस PHP की playlist को ज़रूर कर लो एक्सेस, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बता रहा हूँ आप लोगों को। और बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि मैंने शुरू से बताई नहीं ये चीज़ें, जबकि मैंने सब कुछ बताया यार। अगर आप लोग इसको देखो ऊपर से, देखो वेब डेवलपमेंट से लेके मैंने एक एक चीज़ सब बताई है कि क्या चीज़ कैसे होती है PHP के अंदर, कब क्या कैसे कब यूज़ करना है, वो सब चीज़ें मैंने बता रखी हैं। तो मैं चाहता ये हूँ कि आप लोग जो है एक्सेस करो playlist, और मेरे लिए, जस्ट मेरे लिए आप इन वीडियोस को लाइक करते रहा करो, कमेंट करते रहा करो, इंटरैक्टिव रखते हैं सेशंस को। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है दिल से जब आप लोग लाइक करते हो, और इस तरह के वीडियोस और लाने में मुझे काफ़ी अच्छा लगता है आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोग जो है इस वीडियो को लाइक करोगे तो मुझे काफ़ी हेल्प मिलेगी उससे। अभी के लिए गाइस इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.